राधे राधे, जय श्री कृष्णा। Kahani Sangrah में हमारे सभी श्रोताओं का हार्दिक अभिनंदन है। भक्तों, आज की वीडियो में आप देखेंगे कि जब Mahabharat युद्ध के पश्चात अर्जुन के बाणों से घायल भीष्म पितामह बाणों की शैया पर लेट जाते हैं, इसके उपरांत Mahabharat युद्ध में भीषण नरसंहार के बाद पांडवों की यानी कि धर्म की जीत होती है। तब युधिष्ठिर अपने सभी भाइयों के साथ भीष्म पितामह से मिलने जाते हैं। पितामह उन्हें उपदेश देते हुए कहते हैं, हे राजन, त्याग के बिना कुछ भी प्राप्त नहीं किया जा सकता। अपनी कामनाओं को पूरा करने से श्रेष्ठ है कामनाओं का त्याग करना। त्याग से मनुष्य को परम सुख की अनुभूति होती है। त्याग किए बिना आदर्श की सिद्धि नहीं हो सकती। अतः मोह और कामनाओं का त्याग कर चित्त को शांत करें। जो व्यर्थ में दुखी होता है वह अपना सर्वस्व नष्ट कर लेता है। जो सत्य का पालन करता है, इसके साथ ही वह संसार में मोह न करता हो, ऐसे मनुष्य को हर सुख की प्राप्ति होती है। राजा युधिष्ठिर पितामह से प्रश्न करते हैं, हे पितामह, Vedas में धर्म, अर्थ, काम तीनों की ही प्रशंसा की है। अतः आप मुझे बताइए कि इनमें से किसको प्राप्त करना सबसे श्रेष्ठ है। पितामह भीष्म बोले, हे राजन, इस विषय में मैं तुम्हें एक प्राचीन इतिहास सुनाता हूँ, ध्यान पूर्वक सुनो। एक बार कुंडधार नाम के मेघ ने प्रसन्न होकर अपने एक भक्त पर बड़ी कृपा की। वह प्रसंग मैं तुम्हें सुनाता हूँ। किसी समय एक निर्धन ब्राह्मण ने सकाम भाव से धर्म करना चाहा। तब उसने धर्म अनुष्ठान के लिए धन पाने की इच्छा से कठोर तप किया। इसी निश्चय से उसने भक्ति पूर्वक देवताओं की पूजा की तो भी उसे धन न मिला। एक दिन उसने अपने समीप देवताओं के सेवक कुंडधार मेघ को खड़ा देखा। उसे देखते ही ब्राह्मण के मन में उसके प्रति भक्ति भाव उत्पन्न हो गया और वह सोचने लगा, यह देवता मुझे अवश्य ही बहुत सा धन दे देगा। यही सोचकर उसने धूप, दीप, चंदन, पुष्प और तरह तरह के नैवेद्यों द्वारा उसकी पूजा की। इससे थोड़ी ही देर में प्रसन्न होकर मेघ ने कहा, सतपुरुषों में ब्रह्म हत्या, सुरापान, चोरी और व्रत भंग करने के लिए तो प्रायश्चित बताए गए हैं, किंतु कृतज्ञ के लिए कोई भी प्रायश्चित इस संसार में नहीं है। इसके बाद वह ब्राह्मण कुशाओं की सैया पर सो गया। वह सम, दम, तप और भक्ति भाव से संपन्न तथा शुद्ध हृदय वाला था। उसे रात में ही कुंडधार के प्रति अपनी भक्ति का परिचय मिल गया। उसने स्वप्न में बहुत से देवता देखे। उनमें मणिभद्र नाम का एक देव श्रेष्ठ अन्य देवताओं के सामने तरह तरह के फल याचकों को प्रस्तुत कर रहा था। देवता लोग उन फल याचकों के शुभ कर्मों के बदले उन्हें राज्य और धन आदि दे रहे थे।
इतने में ही कुंडधार देवताओं के आगे आकर पृथ्वी पर लेट गया। तब उसने मणिभद्र से पूछा, कुंडधार क्या तुम चाहते हो? तब कुंडधार बोला, यह ब्राह्मण मेरा परम भक्त है। यदि देवता लोग मुझ पर प्रसन्न हैं तो मैं इसके ऊपर कृपा करना चाहता हूँ, जिससे इसे कुछ सुख मिल सके। तब देवताओं के ही कहने से मणिभद्र ने उससे कहा, उठो उठो, लो तुम्हारा काम बन गया, अब प्रसन्न हो जाइए। देखो, यदि इस ब्राह्मण को धन की इच्छा हो तो इसे मन माना धन दे दो। किंतु कुंडधार ने यह सोचकर कि मानव देह चंचल और नाशवान है, इस ब्राह्मण की बुद्धि तप में लग जाए और अपने भक्त को रत्नों से भरी पृथ्वी या कोई विशाल रत्न राशि नहीं देना चाहता। मेरी तो यही इच्छा है कि यह धार्मिक हो जाए। मणिभद्र ने कहा, राज्य और तरह तरह के दूसरे सुख भी सर्वदा धर्म के ही फल हैं, इसलिए इसे फल ही भोगने दो। इसमें किसी प्रकार का शारीरिक क्लेश नहीं है। भीष्म जी कहते हैं, किंतु इस पर भी कुंडधार ने तरह तरह से धर्म के लिए ही आग्रह किया, जिससे देवता लोग बड़े प्रसन्न हुए और मणिभद्र ने कहा, तुम पर और इस ब्राह्मण पर सभी देवता प्रसन्न हैं, अतः यह धर्मात्मा होगा और इसकी बुद्धि सदा धर्म में ही लगेगी। इस प्रकार सफल मनोरथ होकर वह मेघ बड़ा प्रसन्न हुआ। उसने वह वर पाया जो दूसरों के लिए दुर्लभ थे। इतने में ही ब्राह्मण को अपने पास बहुत से महीन और बहुमूल्य वस्त्र दिखाई दिए। उन्हें देखकर उसे वैराग्य हो गया और वह कहने लगा, मेरी तपस्या का उद्देश्य इस कुंड धार ने ही नहीं समझा तो दूसरा कौन समझ सकेगा। अच्छा, अब मैं वन को ही चलता हूँ। धर्म में जीवन बिताना ही सबसे अच्छा कार्य है। भीष्म पितामह आगे कहते हैं, हे राजन, तब वह ब्राह्मण वन में रहकर बड़ा घोर तप करने लगा। वह देवता और अतिथियों का सत्कार करके बचे हुए कंदमूल फल आदि से निर्वाह करता, फिर फल मूल आदि को भी त्याग कर पत्ते खाने लगा। इसके पश्चात उन्हें भी छोड़कर पानी पीकर रहने लगा। इसके बाद कई वर्ष तक वाय भक्षण करके ही रहा। इस तरह धर्म पर श्रद्धा रखने से और कठोर तपस्या करते रहने से उसकी दृष्टि दिव्य हो गई। उसे ऐसा मालूम होने लगा, यदि मैं प्रसन्न होकर किसी को धन या राज्य देना चाहूं तो वह अवश्य ही राजा हो जाएगा। मेरा वचन मिथ्या नहीं हो सकता।
इतने में ही उसके तप के प्रभाव से तथा भक्त भाव से प्रेरित होकर कुंडधार वहां प्रकट हो जाते हैं। ब्राह्मण ने विधिवत पूजा की। तब कुंडधार ने कहा, हे विप्रवर, तुम्हें बड़ी अच्छी दिव्य दृष्टि प्राप्त हुई है। उसके द्वारा तुम राजाओं की गति और भिन्न भिन्न लोकों को स्वयं देख लो। ब्राह्मण ने अपने दिव्य नेत्रों से देखा कि हजारों राजा नरक में पड़े हुए हैं। तब कुंडधार बोला, तुमने बड़े भक्त भाव से मेरी पूजा की, इस पर भी यदि तुम धन पाकर दुख ही भोगते रहते तो बताओ मेरा क्या उपकार होता तुम पर, और क्या तुम्हारे ऊपर मेरा अनुग्रह माना जाता नहीं। देखो देखो, एक बार फिर अपनी दशा दृष्टि डालो। पता नहीं मनुष्य भोगों की लालसा क्यों करते हैं, इससे उसके लिए स्वर्ग का द्वार प्रायः बंद हो ही जाता है। इस पर ब्राह्मण ने देखा कि उन भोगी मनुष्यों को काम, क्रोध, लोभ, भय, मद, निद्रा, तंद्रा आदि आलस्य घेरे खड़े हैं। कुंडधार ने देखा, देखो सब प्राणी इन्हीं दोषों से घिरे हुए हैं, किंतु देवताओं की कृपा से आज तुम तो अपने तप के प्रभाव से दूसरों को भी राज्य और धन देने में समर्थ हो गए हो। हे राजन, तब वह ब्राह्मण सिर झुकाकर कुंडधार के सामने लेट गया और कहने लगा, आपने मुझ पर बड़ी कृपा की है। आपके स्नेह को न जानकर मैंने काम और लोभ के कारण आपके प्रति जो दुर्भावना की है उसके लिए आप मुझे क्षमा करें। तब कुंडधार ने कहा, मैं तो पहले ही आपको क्षमा कर चुका हूँ। ऐसा कहकर वह ब्राह्मण को गले लगा लेता है और फिर वहीं अंतर्ध्यान हो जाता है। इस प्रकार कुंडधार की कृपा से तपस्या द्वारा सिद्धि पाकर वह ब्राह्मण सब लोकों में विचरण करने लगा। आकाश मार्ग में चलना, संकल्प द्वारा अभीष्ट वस्तु को प्राप्त कर लेना तथा धर्म, शक्ति और योग के द्वारा जो परम सिद्धि मिलती है, वे सभी सिद्धियां उसे प्राप्त हो गईं। देवता, ब्राह्मण, संत जन, यक्ष, मनुष्य और चारण, ये सब धर्म का ही आदर करते हैं, कामी पुरुषों का नहीं। हे राजन, देवताओं का तुम्हारे ऊपर बड़ा अनुग्रह है, इसी से तुम्हारी बुद्धि धर्म में सदा लगी रही। यही कारण है कि इतने बड़े धर्म युद्ध में तुम्हारी विजय निश्चित थी। इसके साथ ही आज की प्रस्तुति को हम यहीं विश्राम देते हैं। अगर आपको हमारी प्रस्तुति अच्छी लगी हो तो आप हमारे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर अवश्य करें।